Hello everyone, this is KANISHK JAIN. Alpha Plus Classes में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट video को देख सकें। स्टार्ट करते हैं हम 9th class maths exercise 7.1 question number 2 को। इसमें क्या कहा है कि A B C D is a quadrilateral in which A D equals to है बी सी के एंड एंगल डी ए बी जो है वो इक्वल्स टू किसके हैं, एंगल सी बी ए के। प्रूव that, आपको प्रूव क्या करना है, ट्राइंगल ए बी डी को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है ट्राइंगल बी ए सी के, B D equals to A C करना है और angle A B D equals to angle B A C आपको प्रूफ करना है। तो आपको दिया है इसमें A D equals to B C, means ये वाली साइड ए डी जो है वो बी सी के इक्वल है। साथ साथ उसने दिया है एंगल डी ए बी, देखिए डी ए बी कौन सा होगा, डी ए बी, ठीक है। तो ये डी ए बी का मतलब क्या होगा, ये वाला जो ट्राइंगल, अ, एंगल है, सॉरी एंगल है वो किसके इक्वल है, एंगल सी बी ए, ठीक है, सी बी ए इस वाले एंगल के इक्वल है, ठीक है। और अब हमें जो प्रूफ करना है वो देख लिए ये। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें गिवन लिख लेते हैं कि गिवन क्या है। तो अब ये देखिए गिवन है आपका, देखिए गिवन क्या है, ए डी इक्वल्स टू किसके है, A B C D is a quadrilateral और आपका ए डी जो है वो इक्वल्स टू है बी सी के और angle D A B equals to है एंगल सी बी ए के। फिर आपका आ जाएगा टू प्रूव, आपको प्रूव क्या करना है, वही सब जो तीनों पार्ट हैं वो आपको प्रूव करने हैं, तो वो लिखेंगे हम उसके बाद to prove triangle A B D congruent है ट्राइंगल बी ए सी के। दूसरा पार्ट क्या है, B D equals to A C, B D equals to A C और थर्ड पार्ट है angle A B D equals to angle B A C, angle A B D equals to angle B A C. Proof देखिए, देखिए जिन triangles को हमें कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है, ठीक है ना, हम उनको लेकर चलते हैं, ठीक है। कौन कौन से ट्राइंगल हैं, ए बी डी मतलब ए बी डी ये वाला, ठीक है ना, ये वाला जो है, और B A C, B A C. तो हम लिखते हैं in triangle, in triangle A B D and triangle B A C, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं हम ए डी जो है वो किसके बराबर है, ए डी बराबर है बी सी के, उसको लिख देते हैं यहाँ, ए डी जो है वो बराबर है बी सी के, आप लिख दीजिए गिवन है। फिर उसके बाद क्या हुआ, एंगल भी दिया है कि D A B angle D A B बराबर है एंगल किसके, सी बी ए, ठीक है ना, सी बी ए, ये भी क्या है आपको, ये भी गिवन है, तो उसको लिख देते हैं गिवन है ये भी। और उसके बाद हमने क्या देखा, ये जो आपकी ए बी है, ये जो ए बी साइड्स है, ये दोनों ट्राइंगल्स में क्या है, कॉमन है। आप देख लीजिए, जब हम ए बी डी लेते हैं तब भी ए बी आ रही है, जब हम बी ए, बी ए का मतलब ए बी है, तो बी ए सी जब, अ, ट्राइंगल्स लेते हैं तब भी ए बी साइड्स आ रही है। तो आप लिख सकते हैं A B equals to A B और ब्रैकेट में क्या रीजन है इसका, कॉमन। अब आपने यहां देखा, यहां एस, यहां ए, यहां एस, तो ये दोनों, अ, ट्राइंगल जो है S A S congruence rule से क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए आपके। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे therefore triangle A B D आपका कॉन्ग्रुएंट हो गया triangle B A C, bracket में इसका भी बताना है reason, by S A S congruence rule. अच्छा, अब आपको जानते हैं कि जब आपके दो ट्राइंगल्स जो है कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो जाते हैं तो उनके जो कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, ठीक है ना, CPCT corresponding part of the congruent triangle. तो अब ये देखिए इसके कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स में ये जो बीडी है, देखिए ए बी डी, ये बी डी और ये आपका बी ए सी में ए सी, तो आप बी डी बराबर ए सी कह सकते हो उसको बाय सीपीसीटी। आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं जिससे आपका अगले वाला जो पार्ट है वो भी समझ में आ जाएगा आपको। देखिए इन ट्राइंगल्स को जो हम लेकर चल रहे थे, जिनको हमने ऑपरेट किया उनको हम अलग-अलग लेकर दिखाते हैं। देखिए ये सिर्फ एक समझाने के उद्देश्य से है। ये देखिए यहाँ पे देखिए सपोज करिए अब ये दो ट्राइंगल्स हुए हैं, एक तो हमारा ए बी डी है, तो ये हो गया आपका ए बी और ये डी, और ये क्या हो जाएगा आपका बी ए और ये आपका सी। देखिए ये दो ट्राइंगल्स हैं। अब हमें दिया क्या था, ए डी बराबर बी सी, ये देखिए ए डी बी सी के बराबर हो गई, ठीक है। Angle D A B, D A B, ये एंगल किसके बराबर है, एंगल सी बी ए के, सी बी ए, ठीक है ना। यही तो आपके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स होते हैं, ये एंगल इस एंगल के बराबर, ये वाली साइड इस साइड के बराबर, ये इसके बराबर, ठीक है ना। अब आप ये देखिए ये दोनों ट्रायंगल जब कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए तो ये जो होगा बी डी बराबर किसके होगा, बी डी बराबर किसके होगा, ए सी के होगा। क्लियर है इतनी बात। और उसके बाद ये क्या होगा, एंगल ए बी डी, मतलब ए बी डी ये वाला एंगल किसके बराबर होगा। देखिए इस वाले ट्रायंगल में अगर ये एंगल है तो ये एंगल किसके बराबर होगा, इस वाले ट्रायंगल में इस वाले के, और ये कौन सा है, बी ए सी। क्लियर हो गई आपको इतनी बात, ये कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स से, ठीक है। तो अब आप यहां पे लिख सकते हैं देयरफॉर बी डी बराबर बी डी बराबर है ए सी के, और ब्रैकेट में कर देना बाय सी पी सी टी, और उसके बाद थर्ड पार्ट भी हो जाएगा देयरफॉर एंगल ए बी डी ये भी इक्वल है किसके, एंगल बी ए सी के, ब्रैकेट में by C P C T, hence proof. Clear हो गई इतनी बात? तीनों पार्ट्स हो गए कि दोनों ट्रायंगल्स को पहले कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया और आफ्टर दैट हमने उसके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स को इक्वल कर दिया, और जब कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स इक्वल हो गए तो आपके बी डी ए सी के इक्वल और एंगल ए बी डी इक्वल्स हो गया एंगल बी ए सी के इक्वल। तीनों के तीनों पार्ट्स जो है प्रूफ हो गए हैं। इसमें कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.